मधु ने पहले ही दिन से हक जमाना शुरू कर दिया था। उसने पहले ही दिन ससुराल आते ही अपना कमरा देखकर कहा, अरे, ये मेरा कमरा है क्या? ये तो बहुत छोटा है। मधु के पति सुरेश ने कहा।
हाँ मधु, कुछ दिन थोड़ा रह लो इस कमरे में, उसके बाद मैं नया कमरा बना दूँगा।
सुरेश के घर में दो ही कमरा था। उसमें से अच्छा वाला कमरा उसने अपनी माँ बिमला को दिया था। वहाँ बिमला और उसकी बेटी मुन्नी रहते थे। मधु ने बिमला का कमरा देखते ही कहा, ये कमरा तो बहुत अच्छा है, मैं तो इसी कमरे में रहूँगी। बिमला ने कहा, ठीक है बहू, कोई बात नहीं, आज से ये कमरा तुम्हारा। मधु ने आते ही बिमला से उसका कमरा छीन लिया। मुन्नी ने बिमला के कान में कहा, माँ, भाभी ने तो आते ही रौब जमाना शुरू कर दिया है, हमसे हमारा कमरा भी छीन लिया भाभी ने। नहीं बेटी, ऐसा मत बोल, वो नई है, उसे तो अच्छा वाला कमरा चाहिए ही ना। माँ, आप ना बहुत भोली हो। बिमला सच में भोली थी, उसे ज़्यादा पॉलिटिक्स समझ में नहीं आता था, वो दिल की अच्छी थी। मधु अपने कमरे में घुस गई और दरवाज़ा बंद कर दिया और फिर अपनी माँ को कॉल लगाया। हाँ माँ, आते ही अच्छा वाला कमरा ले लिया, जैसा आपने मुझे सिखाया था। <laughs> दूसरी ओर से उसकी माँ ने कहा अच्छा किया बेटी, ससुराल वालों के साथ ऐसा ही करना चाहिए। <laughs> अब मैं जैसा कहती हूँ वैसा कर, तू सबसे पहले रसोई की चाबी अपनी मुट्ठी में कर ले। हाँ माँ, आपने सही कहा, रसोई अपने कब्जे में करना है। अगले दिन सुबह बिमला ने मधु से कहा, बहू, नाश्ते में रोटी सब्ज़ी बना दो। माँ जी, पहली बात तो ये कि मेरे हाथ में चोट लगी है, मैं खाना नहीं बना सकती। चोट? कैसे लगी है चोट भाभी? कल तक तो हाथ ठीक था। लगी है तो लगी है, मैं तुम्हें सफ़ाई नहीं दे सकती। लेकिन दूसरी बात क्या है बहू? दूसरी बात यह है कि मुझे सुबह सुबह रोटी सब्ज़ी पसंद नहीं है। मुझे नाश्ते में उपमा, डोसा, अंडा और फल ये सब चाहिए। लेकिन ये सब बनाएगा कौन? माँ की उम्र हो गई है। तो तुम बनाओ ना, खड़ी खड़ी पटर पटर कर रही हो। जवान लड़की हो, कुछ दिन बाद ससुराल जाना है, खाना बनाओ जाके। मधु के मुँह पर सुरेश कुछ नहीं बोल पाया। मुन्नी रसोई में उपमा डोसा अंडा बनाने लगी और बनकर तैयार होने के बाद सबसे पहले मधु ने खा लिया और फिर कहा, अब इस घर में सिर्फ़ मेरी पसंद की चीज़ ही बनेगी। मुन्नी, दोपहर को चिकन बनाना। लेकिन मैं चिकन नहीं खाती बहू। तो भूखा रहिए या फिर नमक चावल खा लीजिए। एक दिन सूखे चावल खाने से मर थोड़ी जाएँगी। अब सुरेश रह नहीं पाया। उसने कहा,
ये क्या मधु, तुम इस तरह से माँ से क्यों बात कर रही हो?
तुम चुप रहो, सब कुछ छोड़कर आई हूँ मैं यहाँ। मेरे हिसाब से घर चलेगा, नहीं तो मैं मायके चली जाऊँगी। मधु ने सुरेश को डरा दिया। सुरेश चुप हो गया। मधु अपने कमरे में आराम करने चली गई। बिमला को शांति पसंद थी, इसीलिए उसने सुरेश से कहा, बेटा, बहू को ज़्यादा कुछ मत बोल, परेशान है बेचारी। मुन्नी बेटी, बहू जैसा कहती है वैसा ही कर, मुझे इस घर में कलेश नहीं चाहिए। माँ, मैं बता रही हूँ, ये भाभी अच्छी औरत नहीं है, एक दिन ये घर टूटेगा। आहिस्ते बोल, बहू सुन लेगी।
मुन्नी को पता चल गया था कि मधु कैसे किस्म की औरत है और अगले कुछ ही दिनों में मधु ने सभी चीज़ों पर अपना हक जमा लिया। घर में कुछ भी हो, मधु से पूछकर उसी के हिसाब से करना पड़ता था, नहीं तो मधु बवाल खड़ा कर देती थी। घर में हर रोज कलेश होने लगा और मधु की माँ फ़ोन में मधु को आइडिया देती रहती थी। मधु बेटी, सब कुछ तेरे हिसाब से ही चल रहा है ना? हाँ माँ, मैंने सभी को अपने वश में कर लिया है, आप चिंता मत कीजिए। ये सब मुन्नी कमरे के बाहर से सुन रही थी। उसे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन वो कर भी क्या सकती थी। उसने सब अपनी सहेली सीमा को बताया। सीमा ने कहा, तेरी भाभी को ये सब उसकी माँ ही सिखा रही है, उसका कुछ करना पड़ेगा। एक महीने बाद मुन्नी की शादी हो गई और वो ससुराल चली गई और घर में बिमला अकेली पड़ गई। अब मधु को बिमला पर अत्याचार करने का पूरा मौका मिल गया। सुरेश सुबह ऑफ़िस चला जाता था और उसके बाद मधु बिमला से सारा काम करवाती थी। काम करते करते बिमला की सांस फूलने लगती थी और बिमला बेचारी कुछ बोल भी नहीं पाती थी। मुन्नी बिमला को कॉल करती थी। माँ, भाभी ज़्यादा परेशान तो नहीं कर रही है ना? नहीं बेटी, थोड़ा बहुत काम करना पड़ता है, लेकिन ठीक है, काम करने से शरीर ठीक रहता है। ऐसे ही बिमला बात को टालने लगी और कुछ ही दिनों में दबाकर ठंड पड़ गई। मधु ने एक कुत्ता पाल लिया और फिर से घर में कलेश होने लगा। मेरा टॉमी कहाँ रहेगा? सुरेश, तुमने कहा था कि अलग कमरा बनाकर दोगे। कब बनाओगे वो कमरा?
बनाऊँगा मधु, थोड़ा सब्र करो, अभी पैसे नहीं है।
तो फिर मेरा टॉमी तुम्हारी माँ के कमरे में रहेगा।
माँ के कमरे में? तो फिर माँ कहाँ रहेगी?
वो मुझे क्या पता? सुरेश अभी भी कुछ बोल नहीं पाया। वो अपनी माँ से प्यार तो करता था, लेकिन मधु बात बात पर उस पर केस कर देने की धमकी देती थी। देखो सुरेश, मुझे उल्टा सीधा कुछ कहा तो मैं तुम पर वधु निर्यातन का केस कर दूँगी। तुम मुझे पहचानते नहीं हो। इसीलिए सुरेश को चुप रहना पड़ता था। मधु ने अपने कुत्ते को बिमला के कमरे में घुसाकर बिमला को घर से बाहर कर दिया। बिमला कपकपाती ठंड में बाहर आँगन में सोने लगी। वो पूरी रात ठंड से कांपने लगी और उसके सर पर रोज गिरने लगी। बिमला को बुखार और जुकाम हो गया, लेकिन फिर भी बिमला को अत्याचार से छुटकारा नहीं मिला। उसे हर रोज घर का काम करना ही पड़ता था और एक दिन मुन्नी बिमला से मिलने आई। माँ, ये कैसी हालत बना ली है तुमने? बिमला कुछ कहने जा ही रही थी कि तभी मधु आ गई। अच्छा बेटी के सामने मेरी बुराई कर रही है बुढ़िया। नहीं बहू, मैंने तो कुछ नहीं कहा। चुप रहो, मुझे सब पता है। मुन्नी, ये तुम्हारा घर नहीं है, अब से यहाँ मत आया करो। मधु ने मुन्नी को घर से निकाल दिया। मुन्नी बहुत गुस्सा हो गई। उसकी सहेली सीमा की शादी होने वाली थी। उसे उसके साथ शॉपिंग के लिए जाना था, इसीलिए मुन्नी ने मधु से झगड़ा नहीं किया। लेकिन कुछ देर बाद मुन्नी के हाथ में कुछ ऐसा आया जिससे सब कुछ बदल गया। कहते हैं भगवान ऊपर से सब कुछ देखते हैं और पापियों को सजा देते हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ। सीमा की शादी अखिल से होने वाली थी। सीमा और अखिल एक दूसरे से प्यार करते थे और अखिल मधु का बड़ा भाई था। ये बात जब मुन्नी को पता चली तब वो बहुत खुश हो गई।
अरे वाह सीमा, ये भगवान का इशारा है, अब मेरी माँ को शांति मिलने वाली है। लेकिन कैसे? सुन सीमा, पता है तू बहुत अच्छी है, तू अपनी सास को कभी भी दुख नहीं पहुंचाएगी, लेकिन मेरे लिए तुझे एक काम करना होगा। मुन्नी ने सीमा के कान में कुछ कहा। कुछ दिन बाद सीमा की शादी हो गई और वो उसने पहले ही दिन अपनी सास रत्ना पर अत्याचार शुरू कर दिया। सीमा ने रत्ना से कहा, देखिए माँ जी, मैं खाना नहीं बना सकती, मुझे खाना बनाकर खिलाइए। मैं नहीं बना सकती खाना, खुद बना ले। चुपचाप खाना बनाइए, नहीं तो मार मार के हड्डी पसली एक कर दूँगी हाँ और मुझे कुछ कहा तो मैं आप पर केस कर दूँगी। सीमा रत्ना का ही पैतरा उसी पर इस्तेमाल करने लगी। उसे खाना नहीं दिया, उसका कमरा छीन लिया और उसे भी घर से निकाल दिया। रत्ना ने अपनी बेटी मधु को कॉल किया और सब कुछ बताया। मधु मधु बेटी मुझे बचा ले, ये लड़की मुझे मार डालेगी, बहुत तकलीफ़ हो रही है मुझे। माँ, आप चिंता मत कीजिए, मैं आती हूँ। अपनी माँ के लिए मधु तुरंत अपने मायके पहुँच गई, लेकिन सीमा ने मधु को घर में घुसने नहीं दिया। मधु, ये तुम्हारा घर नहीं है, निकल जाओ यहाँ से। ठीक है, मैं मेरी माँ को ले चलूँगी। खबरदार, बिल्कुल नहीं, ये बुढ़िया चली गई तो घर का काम कौन करेगा, तेरा बाप? लेकिन तुम मेरी माँ के साथ ये बर्ताव क्यों कर रही हो? मेरी माँ की उम्र हो गई है, इन्हें तकलीफ़ होती है। अच्छा और तुम्हारी सास को तकलीफ़ नहीं होती है? तुम भी तो अपनी सास के साथ ऐसा ही बर्ताव करती हो ना? ये सुनकर मधु का सर नीचे झुक गया। तब वहाँ मुन्नी आई और बोली, भाभी, आपकी सास भी मेरी माँ है, आपने उनके साथ क्या क्या नहीं किया? और आप रत्ना जी खुद माँ होकर अपनी बेटी से ये सब करवा रही थी। देखा ना, खुद के साथ अगर ऐसा हो तो कैसा लगता है? मुझे माफ़ कर दो, मुझे सब समझ में आ गया है। मुझे भी माफ़ कर दो मुन्नी, मैं बेवकूफ़ थी, मैं अब से और ऐसा नहीं करूँगी, मैं माँ जी से माफ़ी मांग लूँगी। मधु ने लौटकर बिमला से माफ़ी मांग ली। बिमला ने मधु को गले लगाया। मधु ने अच्छा वाला कमरा बिमला को दे दिया। खुद हर रोज खाना बनाने और काम करने लगी। सीमा ने भी कभी भी अपनी सास को परेशान नहीं किया और ऐसे ही सब कुछ ठीक हो गया। सास बहू का रिश्ता अटूट हो गया। मालती झाड़ियों के बीच में बैठकर शौच कर रही है। वो गर्भवती है, इसीलिए नीचे बैठकर शौच करने में उसे परेशानी हो रही है। क्या यार, इतना बड़ा पेट लेकर तो मैं चैन से शौच भी नहीं कर सकती। क्या मुसीबत है। शौच करने के बाद मालती बहुत मुश्किल से खड़ी होती है। अरे बाप रे, खड़े होने में ही जान निकल गई। हे भगवान, बाकी पाँच महीने मेरा क्या होगा? मालती घर गई। उसकी सास बिमला ने कहा, बहू, आ गई शौच करके, अब जरा भिंडी काट दे। अरे रुकिए माँ जी, पॉटी करने में ही दम निकल गया, जरा रेस्ट कर लूँ, आपकी भिंडी आप काटिए। ये सुनकर बिमला गुस्सा हो गई। क्या मेरे साथ ऐसे बात करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? आने दो आज रमेश को, मैं दिखाती हूँ।
हाँ हाँ आने दीजिए आपके रमेश को, मैं भी उसे दिखाती हूँ। रमेश पूरा दिन मेहनत करके शाम को घर लौटा। उस बेचारे को तो आइडिया भी नहीं था कि वो सास बहू के तांडव के बीच में कितनी बुरी तरह से फंसने वाला है। उसके घर लौटते ही हंगामा शुरू हो गया। बेटा, तेरी बीवी ने आज बहुत बदतमीजी से बात की है मेरे साथ। तो आपने कौन से अच्छे से बात की है माँ जी? ऐसे ही पेट में बच्चा लेकर परेशान हो गई हूँ। ऊपर से तुम्हारी माँ हमेशा ये करो, वो करो। अच्छा बच्चा क्या सिर्फ़ तुम पाल रही हो? मैंने पेट में बच्चा नहीं पाला था क्या?
अरे रुक जाइए आप दोनों, जरा मुझे सांस लेने दीजिए।
अरे, यहाँ मुझे सांस लेने को नहीं मिल रहा है। घर में एक शौचालय नहीं है। मुझे इस हालत में भी खेत में जाना पड़ रहा है। जल्दी से एक शौचालय बनाओ, नहीं तो बहुत बुरा हो जाएगा।
क्यों, बाहर जाने में दिक्कत है क्या?
बैठने और उठने में परेशानी हो रही है।
ठीक है, मैं देखता हूँ।
रमेश ने मालती की बात मान ली। अगले दिन मालती सुबह सुबह शौच के लिए खेत में जा ही रही थी कि तभी उसके साथ रास्ते में मंजू की मुलाकात हो गई। मंजू इसी गाँव की एक अमीर परिवार की बहू है। मंजू ने कहा, अरे मालती, इस हालत में कहाँ जा रही हो? ओ जी, शौच करने जा रही हूँ। इस हालत में भी खेत में उठने बैठने में परेशानी नहीं होती है क्या? होती तो है, लेकिन क्या करें? अरे मेरे घर चलो, हमने कमोड लगवाए है। कमोड? वो क्या चीज़ है? अरे चलो तो। मंजू के साथ मालती उसके घर गई और बाथरूम में घुसकर मालती चौंक गई। उसने ज़िंदगी में पहली बार कमोड देखा था। अरे ये तो बिल्कुल चेयर के जैसा है। हाँ इस पर बैठकर तुम आराम से कर सकती हो, करके देखो। मंजू चली गई। मालती बाथरूम का दरवाज़ा लगाकर कमोड पर बैठ गई और उसे बहुत मज़ा आने लगा। इसे कहते हैं ज़िंदगी। आज पहली बार शौच करके इतना मज़ा आ रहा है। मुझे भी यही चाहिए। मालती को बहुत मज़ा आया। वो घर गई और रमेश से कहा, देखिए जी, मुझे कमोड वाला बाथरूम चाहिए।
कमोड क्या होता है?
वो चेयर के जैसा होता है, उस पर बैठकर हम कर सकते हैं। ये सुनकर बिमला बहुत गुस्सा हो गई। छी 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 बहू, तुम में लाज शर्म नाम की कोई चीज़ है कि नहीं? इस घर को अपवित्र करोगी क्या? अच्छा और घर की बहू खुले में शौच करने जा रही है, इसमें घर अपवित्र नहीं होता? नहीं होता है, क्योंकि यही परंपरा है। देखिए माँ जी, मैं पेट से हूँ, कमोड पर बैठने में मुझे आसानी होती है, मुझे कमोड ही चाहिए। नहीं, इस घर में कमोड नहीं आएगा। दोनों में फिर से झगड़ा शुरू हो गया।
ओहो, चुप रहो तुम दोनों, मुझे शांति से काम पर जाने दो, लौट के देखता हूँ।
रमेश काम पर चला गया। मालती ने मन ही मन सोचा, ये बूढ़ी औरत मुझे घर में कमोड नहीं लाने देगी, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। रात को चुपके से मालती उठी और बिमला के कमरे से उसकी चेयर बाहर लाई। अब मैं इसके बीच में छेद कर दूँगी। मालती ने चेयर के बीच में छेद कर दिया और सुबह चेयर उठाकर खेत में चली गई। वो चेयर पर बैठ गई और उस छेद से शौच करने लगी। आहा हा कितना मज़ा आ रहा है। उसी वक्त वहाँ से एक बूढ़ा आदमी जा रहा था। उसने ये देख लिया।
अरे बाप रे, चेयर पर बैठकर शौच कर रही है।
हाँ आपको क्या? मैं जिसमें मर्ज़ी बैठकर पॉटी करूँगी, मेरी मर्ज़ी। ये सुनकर वो बूढ़ा आदमी वहाँ से भाग गया। पूरे गाँव में ये बात फैल गई।
शौच करने के बाद मालती चेयर लेकर घर लौटी। उसने देखा बिमला घर के बाहर गुस्से से लाल होकर खड़ी हुई है। क्या बात है माँ जी, आपके गाल टमाटर के जैसे लाल क्यों हो गए? मेरे साथ मज़ाक मत करो बहू, मेरा चेयर लेकर तुम शौच करने गई थी। हाँ आपने कमोड लाने से मना कर दिया, इसीलिए मैं चेयर लेकर ही चली गई। आपको वापस चाहिए चेयर, ये लीजिए। बिमला दूर हट गई। छी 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 छी, इस घर का मान सम्मान सब कुछ डुबा चुकी हो तुम। नहीं माँ जी, मैं तो बस समय के साथ साथ चल रही हूँ। अभी कमोड का जमाना है, कमोड पर बैठने में भी आसानी होती है। कभी आप भी ट्राई कीजिए। छी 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 छी, मेरे सामने ये सब मत बोल। शाम को आने दो रमेश को, मैं दिखाती हूँ। आपका वही एक डायलॉग, कुछ तो नया बोलिए माँ जी। शाम को रमेश लौटा। बिमला ने सब कुछ कहा। बेटा, इस घर में मैं रहूँगी या तेरी बीवी रहेगी, हम दोनों में से तू किसी एक को चुन ले। रमेश दुविधा में पड़ गया।
अरे माँ, बच्चों जैसी बात मत करो। मालती, तुमने माँ के चेयर के साथ क्यों ऐसा किया?
अगर तुम्हारे पेट में बच्चा होता तो तुम समझते। मेरे पेट में बच्चा डालकर तुम बड़े मज़े से घूम रहे हो और मैं भुगत रही हूँ। ठीक है, कल सुबह होते ही मैं इस घर को छोड़कर चली जाऊँगी। मालती अपने कमरे में घुस गई। वो अपना सामान बांधने लगी और फिर सो गई। देर रात को बिमला को बहुत ज़ोर की पॉटी आई। अरे बाप रे, मुझे अभी खेत में जाना होगा। बिमला जल्दी से बाहर गई और तभी उसके पैर में मोच आ गई, वो गिर पड़ी। अरे बाप रे, कोई है? आहा, मुझे उठाओ, कोई है? रमेश और मालती दौड़कर वहाँ आए और दोनों ने मिलकर बिमला को उठाया। गिरने के कारण बिमला के पैर में चोट लग गई थी। वो चल नहीं पा रही थी। मुझे बहुत जोरों की आई है, मुझे अभी करना होगा, नहीं तो कपड़ों में ही निकल जाएगी।
लेकिन माँ, आप बैठोगी कैसे? पैरों में तो चोट आई है।
अरे वो चेयर शौचालय है ना। मालती वो चेयर लाई और उस पर बैठकर बिमला ने शौच किया। उसे कमोड की ज़रूरत समझ में आई। बहू, मुझे माफ़ कर देना, तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। कमोड सच में अच्छा है। बेटा, कल ही कमोड ला और घर में शौचालय बना। मालती खुश हो गई। अगले ही दिन घर में कमोड आ गया और कुछ ही दिनों में शौचालय भी बन गया। कमोड में बैठकर तीनों मज़े से शौच करने लगे और ऐसे ही खुशी खुशी ज़िंदगी बिताने लगे।